नमस्कार, मैं रवीश कुमार। आज कहानी देश के जवानों की। देश के जवानों को पेंशन का पैसा नहीं मिलता है, लेकिन अदानी समूह में निवेश करने के लिए सरकारी संस्थानों को पैसे की कमी नहीं होती है। दोनों बातों में संबंध नहीं होते हुए भी दोनों ही बातें बेहद गंभीर हैं। चार लाख जवान वन रैंक वन पेंशन के अरियर के इंतजार में दुनिया से ही चले गए, मगर समय पर अरियर का पैसा नहीं आया। 2019 में ही आ जाना चाहिए था, मगर 23 आ गया। पूर्व सैनिकों की संस्था की तरफ से पैरवी करते हुए वकील हुजैफा अहमदी ने सुप्रीम कोर्ट में यह बात कही है। अगर ऐसा हुआ है तो क्या यह इतनी छोटी खबर है कि इसे अनदेखा कर दिया जाए? देश के लिए जान देने वाले जवानों को वन रैंक वन पेंशन का पैसा समय पर क्यों नहीं दिया गया? इसकी गिनती समय से पहले या समय पर क्यों नहीं की गई? अदानी और भारतीय जीवन बीमा निगम की खबरों पर आने से पहले इस पर नजर डाल लेते हैं। जब जवानों के साथ ऐसा हो सकता है तो बाकी देश की जवानी का क्या हाल होगा, आप समझ सकते हैं। उत्कर्ष आनंद की यह रिपोर्ट हिंदुस्तान टाइम्स में छपी है। सोमवार को सुप्रीम कोर्ट ने सरकार से कहा कि 15 मार्च तक सभी रिटायर्ड जवानों और अफसरों को वन रैंक वन पेंशन के अरियर का भुगतान कर दिया जाना चाहिए। हर पांच साल पर वन रैंक वन पेंशन की समीक्षा होती है। जनवरी 2019 से लेकर अब तक का पैसा सैनिकों को नहीं मिला है। अदालत इस बात से भी नाराज हो गई कि जब आदेश यह दिया गया कि एक ही बार में सारा पैसा दिया जाए तो रक्षा मंत्रालय के सचिव ने चार किश्तों में पैसे जारी करने का आदेश कैसे दे दिया। कोर्ट ने सचिव से अब जवाब मांगा है। अब जाकर रक्षा मंत्रालय ने आदेश जारी कर दिया है कि 15 मार्च तक 2019 के बाद का अरियर एक साथ ही दिया जाएगा। वन रैंक वन पेंशन की गिनती कैसे हो, पांच साल की जगह हर साल इसके बढ़ाने पर विचार हो, इसे लेकर रिटायर्ड सैनिकों का संगठन सुप्रीम कोर्ट गया। वादा तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का था, मगर इसे हासिल करने के लिए सैनिकों को 2015 के साल में जंतर मंतर पर आमरण अनशन भी करना पड़ा। लेकिन रिवाइज पेंशन देने के नाम पर सरकार कोर्ट से ही समय मांगती रही कि गिनती के लिए टेबल बनाने समय लगेगा। सैनिक संगठन उससे भी संतुष्ट और सहमत नहीं है। कोर्ट में सैनिक संगठन के वकील ने कहा कि इस दौरान चार लाख सैनिक रिवाइज पेंशन मिलने के इंतजार में दुनिया से ही चले गए। तो क्या आपको पता था कि वन रैंक वन पेंशन के तहत 2019 में जो पेंशन रिवाइज होनी थी उसका बढ़ा हुआ पैसा यानी एरियर 2023 तक नहीं मिला है? क्या आपने किसी हिंदी अखबार में यह मोटी मोटी हेडलाइनें देखी हैं कि वन रैंक वन पेंशन के अरियर के इंतजार में चार लाख सैनिक दुनिया से ही चले गए? क्या सरकार को प्रेस कॉन्फ्रेंस कर इस मामले में और सफाई नहीं देनी?